वेल्कम टुदा जी के ब्रेक्टिव एलोजी चैनल मैं हो नीट गुरुजी को और कर्मागरम वीडियो तो हम इसमें देखने वाले हैं कि भाई जो गुलुकोज के एक मॉलेक्यूल के एरोबिक रेस्पिरेशन ब्रेक्डाउन में कितने एटीपी प्रोडूज होते हैं यह हम इसमें देखने वाले हैं तो इंपोटेंट वीडियो है और बहुत ही अच्छे तरीकी से समझने वाला है कि कितने एटीपी होंगे तो हम सुरुआत करेंगे भाई ग्लाइकॉलिस से अब जब ग्लाइकॉलिस सुरुआत होती है तो ग्लुकोज एंट्री करता है तो यहां हम देखेंगे कि दो एटीपी सुरु में यूज हो जाते है ठीक है टू एटीपी इटिलाइजड अब यहां देखो कि यह सिक्स कारबन का था यह थ्री कारबन और थ्री कारबन में कनवर्ट हो गया अब जो इसकी साइकल चलेगी वो इसकी साइकल चलेगी ठीक है दो तरफ सा टू ठीक है जी तो how many NADH has been produced from glycolysis दो NADH ठीक है जी यहां clear cut लिखाओ है 2 NADH are produced from glycolysis अच्छा अब direct ATP कितनी बनी एक इस step पे बनी एक इस step पे एक यहां से भी चल रही है एकशन भाई total ATP कितनी होगी चार यहां two का symbol लगा रखा है two into this ठीक है यह दोनों क्या है कि आपस में inter convertible है एक दूसरे में convert उते रहते हैं देख रहे हो यह reversible का लगा हो है symbol तो एक ATP यहां एक ATP यहां तो दो तरफ है तो चार ATP कितनी होगे बई चार तो direct ATP produced is four और glycolysis के अंदर ही two ATPs has been utilized अब glycolysis का तो फंडा समझ में आ गया चलो आगे भई fermentation तो दब होती भई जब oxygen की कमी होती है अब हम आगे देखो pyruvic acid ठीक है आखरी product क्या था pyruvate था अब pyruvic acid क्या करेगा mitochondria के matrix में entry करेगा subtle system के थुरू entry करता है तो entry point पे भी NADH release हो गया अब कितने pyruvate बने थे दो यहां कितने हैं एक तो जब दो entry करेंगे क्योंकि हम एक glucose molecule से देख रहे है न एक glucose molecule से दो pyruvate बने एक pyruvate से एक NADH entry पे निकला तो दो pyruvate से कितने निकलेंगे दो तो entry point पे मार दिया भाई हमने दो NADH निकल गए यह subtle system के थुरू जो entry करता है वहां पे दो NADH हमने तभी लिखा हुआ है यहां एक है क्योंकि दो pyruvate घुजेंगे न एक glucose से दो pyruvate बने दो लिखा हुआ है अब citric acid cycle जो चलेगी वो एक pyruvate की चलेगी citric acid cycle एक pyruvic acid की चलेगी लेकिन glucose से कितने pyruvic acid आएं दो तो इसलिए जो भी इसमें produce हो रहा है उसका double तो citric acid में NADH कितने निकल रहे हैं तीन तो total कितने हो जाएंगे 6 total कितने हो जाएंगे भई 6 NADH मैंने यहां लिखा हुआ है citric acid cycle से FADH2 कितना निकल रहा है एक step पे तो मैंने कितना लिखा हुआ है 2 क्योंकि 2 हो जाएंगे मैंने total लिखा हुआ भई अगर single cycle में पूछे तो एक ही होगा लेकिन total में तो 2 हो जाएंगे न तो जो पूरा overall आया total NADH कितने आगे 10 एक NADH से 3 ATP बनते हैं ठीक है जी एक NADH से 3 ATP बनते हैं और मैं बता दू कुछ standard books में जैसे इस ट्रायर भायो के में स्टिक कि उसमें यह भी रिखा हुआ कि धाई ATP बनता है ठीक है धाई और डेड़ का भी concept है तो वह थोड़ा साला को गया लेकिन हम तीन और दो कामान के चलेंगे और FADH2 कितने ATP बनता है एक से दो बनता है तीन दस्तिया तीस तीस ATP तो NADH से आगे और दो दूनी चार चार ATP तुम्हारे FADH2 से आगे और चार ATP डिरेक्टली प्रोड्यूज हो गए तो टोटल ATP प्रोड्यूजड इन फ्रॉम वन मॉलेक्यूल ऑफ ग्लुकोज इन इरोबिक रेस्पिरेट्री ब्रेक्डाउन पाथवे इज थर्टी एट मॉलेक्यूल्स ऑफ एटिपी लेकिन अब तिग्डम फस्ता है कि टोटल ATP 38 प्रोड्यूज होते हैं लेकिन जब मैं बात करूं नेट गेन ऑफ दे एटिपी 36 होगा क्यों 36 होगा तो रीजन देख लो गया यह मैंने यहां लिखा भी हुआ है कि टू एटिपी यूटिलाइजड लाइप देखो दो एटिपी शुरू में ही यूज कर लिए गये हैं एक एटिपी यहां यूज हो गया एक एटिपी यहां यूज हो गया तो प्रोड्यूस तो 38 हुए लेकिन नेट प्रोफिट नेट गेन कितना हुआ भाई 38 हमने निकाले दो हमारे वहीं लग गए तो 36 का हुआ कहत टोटल एटीपी कितने प्रोडीज हो रहे हैं इस पे क्वेस्चन आता रहा है अगर वो कहें कि कंसीडर दा सटल सिस्टम की एंट्री पॉइंट को लेकर कितने होंगे तो वहां अड़ती सा जाएगा कई बार क्वेस्चन थोड़ा सा ट्विस्ट कर दे जाता है ट्विस्ट य इस एंट्री पॉइंट वाले स्टैप को हटाना पड़ता है तो वहां हमें दो एंड़ हटाने पड़ेंगा मतलब 6 ATP हटानी पड़ेगी ध्यान रखना कि वह सटल सिस्टम को इंक्लूड करके कह रहा है कि एक्स्क्लूड अगर वर्ड मेंचन है तो उस पे ध्यान देने की ज़रुरत है अगर वर्ड मेंचन नहीं है तो उस इंक्लूड करके ही बहुत रेर एक्जामिनर ऐसे होते हैं जो ऐसे क्वेस्टिन डिजाइन करते हैं और कहीं बार मैंने देख़्ें बगेरा में यह आ जाता था कि सट्रल सिस्टम को हटा के फिर सट्रल सिस्टम को लगा के तो फिर वहाँ दिखता दे जी बही तो अगर डिरेक्ट है तो सिधा मार दो 36 का आकड़ा जो तुम्हें बता है टोटल गेन कितना होगा 36 ATP from one molecule of glucose in aerobic respiration तो यह थी बही है टोटल ATP produced तो बहुत important समझने वाला है यह तो GK Objective Biology by Neat Guru जी चैनल को कर दो subscribe लाल बाला बटन दाओ और नीट में रेंक पाल